गाइस, मिस्टर ओलंपिया का वक्त आ गया है और सभी टॉप बॉडी बिल्डर्स और रिटायर्ड प्रोज अपनी प्रेडिक्शंस देने में बिजी हैं। इस वीडियो में हम डेनिस जेम्स और मिलोस के टॉप फाइव Classic Physique पिक्स को डिस्कस करेंगे। क्या Chris Bumstead फर्स्ट जीत पाएंगे या Wesley Vissers इस बार सबको सरप्राइज करेंगे? चलिए देखते हैं। Chris Bumstead जो पिछले पाँच साल से Classic Physique में सबको डोमिनेट कर रहे हैं, फिर एक बार अपनी बेस्ट शेप के साथ स्टेज पर लौटने वाले हैं। उनके परफेक्ट शेप, कंडीशनिंग और अमेजिंग प्रोपोर्शंस को पिछले कुछ सालों में कोई भी इजीली चैलेंज नहीं कर पाया है, लेकिन इस साल एक कंटेंडर हैं जो उनको टफ कंपटीशन दे सकते हैं और वो हैं Wesley Vissers. Wesley ने इस सीज़न में दो बैक टू बैक विक्ट्रीज हासिल की। पहला 2024 अर्नोल्ड क्लासिक ओहियो, जहां उन्होंने Ramon को हराया और फिर यूके अर्नोल्ड क्लासिक भी जीता। उनके नए साइज, सिमेट्री और लेग डेफिनेशन ने सबका ध्यान खींचा है। Bodybuilding expert Dennis James ने अपने टॉप फाइव पिक्स शेयर किए हैं। विनर पे उन्होंने रखा है Chris Bumstead को, सेकंड प्लेसिंग पर Wesley Vissers, third placing Ramon Rocha, fourth placing Urs Kalecinski and fifth placing पर रखा है Breon Ansley को। डेनिस के अकॉर्डिंग Wesley Vissers Bumstead का सबसे बड़ा थ्रेट है, thanks to his size and width. Dennis का कहना है वेस्ली ही वो बंदा है जो क्रिस को कुछ पोजेज में छोटा दिखने पर मजबूर कर सकता है जो बाकी कंटेंडर्स नहीं कर पाते। अब बात करते हैं मिलोस के प्रेडिक्शंस पर। उनके अकॉर्डिंग विनर रहेंगे Chris Bumstead, सेकंड प्लेसिंग पर वेस्ली, थर्ड प्लेसिंग पर रैमन, फोर्थ प्लेसिंग पर Urs Kalecinski and fifth placing पर Breon Ansley. मिलोस का भी ऐसा ही कहना है कि Chris Bumstead अभी भी क्लियर फेवरेट हैं, लेकिन वेस्ली का वाइड फ्रेम उनको बड़ा कंपटीटर बनाता है। रैमन भी डेंजरस है, पर लेग्स के डेफिनेशन इशू के चक्कर में थोड़ा बैलेंस कमज़ोर है रैमन का। सो क्या Chris Bumstead अपनी विनिंग स्ट्रीक को बरकरार रखेंगे या Wesley Vissers इस बार कुछ चेंज करेंगे? आपका क्या कहना है? अपने प्रेडिक्शंस हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगले वीडियो में मिलते हैं एक नए कंटेंट के साथ। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मिस्टर ओलंपिया की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को Subscribe कर लें।